जैजनीद्र वन्देतो सवसिद्धे दुवममल मनोवमम्गदिम्पते वो चावी समय पाहुड मिडमो सुद्ध के वली भड़िदम्पंच परमेश्टी भगवान की जै गरंत राज समय सार जी पिछली ग्यान साला में पूरा हो गया सारी गाथाएं आपको पढ़ा दी गई गाथाएं तो बहुत सारी रही चार सो उन्तालीस लेकिन उन में कुछ गाथाएं ऐसी हैं जो आपको याद करनी है हमेशा आपके दिल में आपके मस्तिष्ट में लिखी रहनी चाहिए उन गाथाओं को आज हम अंत में पढ़ा रहे हैं ताकि वे गाथाएं आप कभी न भूले निकालिए गाथा नमबर बाईस कमेडो कमम्मिय अहमिदियह कम्च कम्मडो कमम जाये साखल बुधी अपड़ि बुधो हवदिताव अर्थ जब तक ये आत्मा द्रविकर्मों में भावकर्मों में और नोकर्मों में मैं इस रूप हूँ ये कर्म नोकर्म मेरे हैं ऐसी बुधी वाला होता है तब तक अज्यानी रहता है अतहे मैं इन भावों को छोड़ता हूँ क्या बात बनी अर्थाद द्रविकर्म भावकर्म नोकर्म मेरे नई है मैं इस रूप नई हूँ मैं तो इन से भिन ग्याता द्रिश्टा सुभावी आत्मा हूँ तो मैं कैसा हूँ देखिए गाथा नंबर 43 निकालिए अह मेको खनु सुद्धो दन्सडणान मैयो सदारूवी रवियति मज्यकिन्चिवी अल्ण परमाणु मेतंपी मैं एक हूँ निश्चे से शुद्ध हूँ दर्शन ग्यान मैं हूँ अरूपी हूँ अन्बाई परमाणु मात्र मेरा किंचित भी नहीं है संसार में जितनी वस्तुएं दीखती है किसी से मेरा किसी प्रकार का कोई संबंद नहीं मैं तो एक अकेला दर्शन ग्यानमई आत्मा मात्र हूँ बहुत चुनी हुई गाथाएं हैं इनका चिंतबन सामाईक में करिए जब फ्री हो तब करिए ये आपको आत्मा के पास ले जाने वाली है अगली गाथा देखिए गाथा नंबर चववन अरसमरूबम गंधम अववत्तम चेदना गुणमसद्धम जानु अलिंग गहिणम जीव मने दिठ संठानम ये आत्मा कैसा है जो रस रहित है रूप रहित है गंद रहित है इंद्रियों के अगोचर है इंद्रियों से नहीं जाना जाता चेतना गुण से युक्त है शब्द रहित है किसी चिन्द या इंद्री द्वारा ग्रहन नहीं होता और जिसका आकार बताया नहीं जा सकता उसे जीव जानो अर्थात मैं ऐसा हूँ पहली में ये बताया था मैं कैसा हूँ इसमें बता रहे हैं मैं कैसा नहीं हूँ ये मेरी आत्मा का स्वरूप नहीं इस तरह अपनी आत्मा का अनुभव में क्या हूँ इसका भान करना है गाथा नमबर 78 अर्थ देखिए ज्ञानी समाधिस्त समाधिमें इस्थित होकर विचारता है कि मैं निश्चे से एक हूँ, शुद्ध हूँ, ममता रहित हूँ और ज्ञान दर्शन से परिपूर्ण हूँ अते उसी सुभाव में इस्थित होता हुआ एवं चैतन्य के अनुभाव में लीन होता हुआ मैं उन क्रोधाद सब आस्रव भाव का ख्षय करता हूँ अर्थात जब तक मैं अपनी सुभाव में लीन नहीं रहूँगा तब तक तो मैं आस्रव भावों को बनाता रहूँगा आस्रव भावों मेरे में होते रहेंगे जब मैं अपने चैतन के अनुभाव में लीन हो जाऊँगा तब मैं इन सब आस्रव भावों से दूर हो जाऊँगा आस्रव हे यहें अते हैं मैं इन आस्रव भावों को छोड़ने के लिए अपने सुभाव में इस्तित होता हूँ गाथा 157 रतो बंध दिकम्मम मुंचद जीवो विराग संपल्लो एसो जिडो वदेशो तम्मा कम्मे सुमारज्य अन्य पदार्थ में राग करने वाला जीव कर्मों से बंधता है और वेराग से संपन्न जीव कर्मों से छूटता है ऐसा जनेंदर भगवान का उपदेश है इसलिए सुब और अशुब कर्मों में राग मत करो कितनी अच्छी गाथा है देखो जब तक हम अन्य पदार्थों में शरीर इस्त्री पूत्र धन पैसा आग में राग करते रहेंगे तब तक तो बंधते रहेंगे और जब इनसे राग दूर कर देंगे वेराग में आ जाएंगे तो हम कर्मों की निर्जरा करने लगेंगे आज हम सुबे से शाम तक इस राग के चक्कर में फसे हुए हैं हम अपना स्वरूप नहीं जानते इसलिए वेराग हमें नहीं होता जिस दिन हम ये जान जाएंगे ये कोई पदार्थ मेरा नहीं मेरा तो मैं अकेला हूँ बस उसी दिन पदार्थों से राग छूड़ जाएगा और अपनी आत्मा से राग हो जाएगा जब तक राग है तब तक बंद है और जहां राग गया वहां बंद तो गया ही गया कर्मों की निर्जरा प्रारंब हो गई इसलिए हमें क्या करना शुब और अशुब कर्मों में राग मत करो ये संसार के कारण है ऐसा समझो तो कैसे बने शुब अशुब कर्मों में राग मत करके अपने को वैराग में बनाओ गाथा नमबर 218 आचारियों ने कितनी अच्छी गाथाएं लिखी है इन गाथाओं के लिखने में उनकी कितनी विशुद्धी बड़ी होगी और कितनी विशुद्धता में आके उन्होंने इन गाथाओं को लिखा होगा देखें यह शरीरादिक परद्रव्यद भले ही छिद जाओ भिद जाओ अथवा कोई इसे ले जाओ अथवा नस्ट हो जाओ जिस किसी दशा को भी प्राप्त हो जाओ तो भी यह मेरा परद्रव्य नहीं है यह निश्चित है परद्रव्य क्या जिसको मैंने गढ़न किया हो शरीरादिक परद्रव्य चाए छिद जाए चाए भिद जाए इसे ले जाओ शरीरादिक परद्रव्य मेरे है यह नहीं शरीरादिक परद्रव्य तो पुद्गल है मुझसे भिन्न है अन्य है यह मेरे कैसे हो सकते है नहीं हो सकते इसलिए शरीर आदिक परद्रव्यों के इच्छेदन भेदन में मुझे राग द्वेश परेशान होने की आवश्यक्ता नहीं जब कोई जीव समाधी करते हैं न तब वो इन बातों का बिचार करते हैं मेरा शरीर दिन प्रतिजिन कमजोर होता जा रहा है अब ये अंतिम समाधी की पूर्टा की ओर जा रहा है जाने दो मैं थोड़ी कुछ बगड़ रहा हूं मेरा कुछ भी नहीं बगड़ रहा मैं तो ग्याता दृष्चा मात्र मैं तो परमशुद आत्म सुरूब जैसे सुभाव बाला आत्मा हूं इसलिए परदरवियों के छिदने भिदने में नस्ट होने में मेरा कोई संकल विकल्प नहीं मेरा कोई रागदेश नहीं ग्यानी ऐसा विचारता है और जो अग्यानी है वो शरीरादिक जराबी छिर जाए भिर जाए तिल मिला जाता है क्यों क्यों कि उसने शरीर को ही अपना स्वरूप मान रखा है भेद विज्यानी हमको बनना है शरीर मेरा नहीं मैं तो शरीर से भिन आत्मा हूं ये जो दीख रहा है न ये तो पुद्गल है और इसके अंदर जो सुंगने वाला चखने वाला देखने वाला है वह आत्मा मैं हूं ऐसा विचार बनाना चाहिए और जब ऐसा विचार बनेगा तो शरीरादिक नस्ट हो जाए कुछ भी हो जाए रंच मात्र भी तत संबंदी विकल्प हो गई नहीं क्यों मेरे है नहीं फिर मुझे विकल्प क्यों गाथा नुमबर दो सो उन्नीस एदम्मिरदोडिच्यम संतुठो हो इडिच्यमे दम्मी एदेन हो इतित्तो तो हो हगि उत्तमं सोखं हे आत्मन यदि तू सुख चाहता है तो उसी आत्मा नभव रूप ज्यान में तलीन होकर रहे उसी में सदा के लिए संतोष धारण कर और उसी के द्वारा तरप्त हो सब इच्छाओं को छोड तभी सदा बना रहने वाला उत्तम सुख प्राप्त होगा कितनी सुन्दर गाथा लिखी है हम और आप सब सुख चाहते हैं सुख चाहने के लिए क्या करें आत्मान भव रूप ज्यान में तलीन हो जाए मैं तो आत्मा मात्र हूं अन्य कुछ नहीं हूं मैं आत्मा का ही चिंतन करूं अन्य का कुछ भी नहीं करूं इसी में तल्लीन रहू आज तो हमारी दशा बड़ी बिचित रहे हम सुवे से शाम तक या तो शरीर की सेवा में लगे रहते हैं या परिवार की सेवा में लगे रहते हैं या रुपे कमाने में लगे रहते हैं उसमें तल्लीन रहते हैं आचार कहते हैं नहीं इन सब को छोड़ दे अपने आत्मा नुभाव मने अपनी आत्मा को जानने रूप जो ग्यान है उसमें तलीन होकर रहे उसके अलावा और किसी में लीन मत हो दूसरी बात उसी में सदा के लिए संतोष धारण कर अगर मेरे पास पचास लाख हो जाएंगे औहा हम मुझे आनन्द आ जाएगा मेरा वेतन पचास जार रुपे महिना हो जाएगा बस बस तो आनन्द आ जाएगा नहीं ऐसा मत कर जब तुझे आत्मान्भव होने लगे तो ऐसा सोच आत्मान्भव हो गया अम मुझे कुछ नहीं चाहिए मैं तो इसी में संतुष्ट हूँ मेरा लक्ष क्या था आत्म सरूप की प्राप्ती अम मुझे आत्मा अनुभव आत्म सरूप की प्राप्ती हो रही है तो मैं इसमें संतोष धारण करू आगे क्या लिखा है उसी के द्वारा त्रप्त हो मेरे पास एक करोड हो गए अब सब त्रप्त हो गया मैं अगर वहाँ प्रेसिडेंट बन जाओंगा मिनिस्टर बन जाओंगा तब मेरी त्रप्ती हो जाएगी नहीं नहीं ऐसे नहीं मैं अपने आत्मा में लीन हो जाओं मेरा सारा काम हो गया आज मुझे त्रप्ती मिली है आज मुझे आत्मा नंद की प्राप्ती हुई है इसी में त्रप्ती का अनुभव कर क्या लिखा आगे देखो सब इच्छाओं को छोड़ सुबह से शाम तक इच्छाओं का ऐसा वो लगा हुआ है तार तम में छूड़ता ही नहीं एक इच्छा पूरी होती है तो दूसरी दूसरी पूरी होती तो तीसरी लगी रहती है जब तक एक को पूरी करता है दूसरी इच्छा आ जाती है आचारे लिखते हैं जैसे खेती में रहट से पानी दिया जाता है जब एक रहट की बाल्टी खाली होती है ना सामने वाली दूसरी बाल्टी भरी फिर आ जाती है जब तक वो खाली होती है फिर आ जाती है इसी तरह एक इच्छा पूरी हुई अगली इच्छा शुरू हो गई इच्छाओं से तो तेरा पीछा कभी छूटने वाला नहीं इसलिए इच्छाओं को छोड़ अपने आत्मा के जानने में लीन होकर रहे ये समय सार जी की गाथाएं हैं बड़ी मीठी बड़ी प्यारी आगे क्या लिखा तभी सदा बना रहने वाला उत्तम सुख प्राप्त होगा देखो जो इंद्रियों से हमें सुख मिला है इंद्री संबंधी ये तो नाशवान है अभी है एक घंटे बाद है के नहीं एक दिन बाद है के नहीं लेकिन अगर इस तरह आत्मा में लीन होकर जो सुख प्राप्त होगा न वो तो सदा बना रहने वाला होगा कभी नाश नहीं होगा और वो सुख उत्तम सुख होगा उसे और आगे कोई सुख नहीं उसे कहते हैं अतींद्री सुख योचिंत निजमे थिर भये तिन अकत जो आनंद लयो सो इंद्र नाग नरेंद्र वा अहमिंद्र के नाही कयो हमारा लक्ष है उस सुक की प्राप्ती हमें हो हमारा सारा जीवन उस सुक के लिए समर्पित हो ये प्राप्त हो गया बस बस अब मुझे सब कुछ मिल गया मैंने इसी के लिए तो समय सार जी का स्वाध्याय किया था कितना आनंद आएगा गाथा नंबर 319 पल्णाएगी तब वो जो चेदासो अहम तुने चैदो अवसेशा जेभावा तेमज परितियादवा प्रज्या माने बुद्धी के द्वारा इस प्रकार ग्रहन करना चाहिए कि जो चिदात्मा है जो चैतन्य सुभावी जानने देखने वाला आत्मा है निश्चै से वह मैं हूँ शेश जो भी भाव है जो भी पदार्त है जो भी द्रव्या वस्तु है जो मुझे दिखाई पड़ती है वे मुझे से पर है यह जानना चाहिए इस गाथा को आचारियों ने तीन प्रकार से लिखा है एक तो यही लिखा पड़नाए घित तबो जो चेदा प्रग्या से ग्रण किया गया जो आत्मा है वे मैं हूँ दूसरी गाथा लिखी पड़नाए घित तबो जो डठा जो देखने वाला है वे मैं हूँ तीसरी गाथा लिखी पल्णाए घित तबो जो नादा सो अहम तुने इच्छाई दो तीन बातें लिखी प्रज्या के द्वारा ऐसे ग्रहन करो कि जो जानने देखने वाला है जो दर्शन करने वाला है जो जानने वाला है जो चेताईता है वे तो मैं हूँ इसके अलावा अन्य जो भी भाव है वे सब मुझसे भिन्ने हैं इस प्रकार जानो जब इस प्रकार हम जान लेंगे तो आत्मा के अलावा अन्य किसी पदार्त में अपना इंटरेस्ट बनेगा यह नहीं कोई पदार्त चाहे नस्त हो जाए चाहे कुछ भी हो जाए लेकिन फिर भी मुझे उसका सुख्दुक होगा ही नहीं क्यों मुझसे पर है और मेरी आत्मा में अगर जरावी कोई गड़बड़ी होगी तो वो मुझे बरदास्त नहीं होगी आत्मा से भिन्न जो कुछ मुझे दिख रहा है ये सब भिन्न पदार ये मेरे कोई नहीं है मैं तो चैतन्य आत्म सरूप मात्र हूँ जब ऐसी बात बन जाती है तब सरीर से भी निर्ममत तो हो जाता है हम परत्मानियों के शास्त्रों में पढ़ते हैं मुनि महराजों के ऊपर बड़े बड़े उपसर्ग होते हैं लेकिन वो अपनी साधना से चिकते नहीं क्यों नहीं चिकते कि उन्होंने ये मान रखा है जो जानने देखने वाला है वै तो मैं हूँ ये शरीर इस्तरी पुत्र बगर सब कुछ ये मेरे कोई भी नहीं है पदम पुराण जी में लिखा है जब रावण ध्यान करने लगा बहुरूप्री विद्या सिद्ध करने के लिए तो वहां अंगद आदी आए उन्होंने कहा इसके ध्यान को कैसे भंग किया जाए तब उ हमारे परवारी लोगों को गसिट रहे हैं, मार रहे हैं, पीट रहे हैं लेकिन रावन रंच मात्र हिला नहीं, क्यों नहीं हिला उसका विश्वास था ये मेरे नहीं मेरा तो बस मैं हूं, ऐसी धारणा बन जाती हैं जैपुर में एक सज्जन समाधी में थे उनके सारे शरीर में कैंसर का बड़े बड़े फपोले पड़ गई थे और उनसे मवाद बहरा था घर वालों ने उन्हें निकालके बाहर गेरिज में रख दिया था इतनी बदवू घर में हम कैसे वरदास्त करें हमारे साथ वो स्वाध्याई किये हुए थे हम उनको देखने गए और हमने उनसे कहा ओहो तुमारा क्या हाल हो गया भीया यह तो बड़ी गड़बड हो गई लेकिन देखो आनंद की बात वो मुस्करा रहे थे उन्होंने मुस्कराते हुए कहा क्यों आप भूल गए समयसार जी के स्वाध्याई में क्या पड़ा था आत्मा मैं हूँ आत्मा के अलावा जितने पदार थे वे मैं नहीं जो यह सड रहा है ना जिसमें से मबाद निकल रहा है ना यह मुझ में से नहीं निकल रहा मेरी आत्मा में तो मवाद है ही नहीं मेरी आत्मा में तो मल भरा हुआ है ही नहीं आपको जो दिख रहा है ये मेरा स्वरूप है ही नहीं मैं तो इससे भिन जानने देखने वाला हूँ इसलिए शरीर में इतना कस्ट होने पर भी मुझे कोई कस्ट नहीं है मैं देखके दंग रह गया उन्होंने वास्तम में सही पूछो ना समेसार को आत्म साथ किया है बड़े बड़े समाधी करने वाले लोगों को हमने देखा कितने ही कष्ट में वो हिलते नहीं है वो जरा भी दुखी भी नहीं होते हमने 90-90 पिच्चाने पिच्चाने वरस के लोगों को देखा जिनका स्वाध्याई है और जिनोंने समेसार पढ़के उतारा है जीवन में वो हिलते नहीं उनके चैरे पर दुख की एक एक लखीर आपको नहीं मिलेगे कारण उनका स्रद्धान पूरा है इसलिए समेसार जी के स्वाध्याई की ये आठ गाताएं हमने बनाई इन आठ गाताओं को यहां लिख लीजिए जब चाहा ज्ञाक लिया और पढ़ लिया जब भी कोई कस्ट आया गरस्ते में मुसीबत आई ज्ञाक लिया ये मेरा स्वरूप नहीं वो मर गया वो पैदा हो गया संपत्ती नश्ट हो गई बीमारी हो गई ये मेरा स्वरूप नहीं इसमें हर्ष बिशाद करना मेरा काम नहीं अगर ऐसा हमने आपने अपने आपको बना लिया तो हमने वास्तम में समेसार पढ़ा है ये समय सार पढ़ने का फल है समय सार पढ़ने का आनंद है अपनी आत्मा के शुद्ध सवाव का परचे हो जाना हम लोग भेद विज्ञान की बड़ी बात करते है भेद विज्ञान का मतलब क्या है मैं आत्मा हूँ और मुझसे भिन जितने पदार्थ हैं मैं किसी में नहीं कोई मुझ में नहीं अन्य परवाणू मात्र भी मेरे में नहीं है मेरा कणकण आत्मा चेता ग्याता द्रिस्टा है मैं तो मात्र जानने देखने वाला हूँ मेरी आक्मा का कल्यान इसमें है कि मैं राग द्वीश, मद, मोह, काम, कुरोध, आलिभावों से हटूं संसार में दो तरे के कार करने होते हैं एक लोकिक कार, एक अपने आध्यात्मिक या आत्मिक कार है लोकिक कारियों से मुझे कोई वास्ता नहीं इन से मुझे क्या लेना देना ये मेरे थोड़े हैं और आत्मा संबंदिकार ये मेरे हैं उनमें धील हो जाए तो हो जाओ, इनमें धील नहीं होगी आज हम लोगों को क्या हो गया सांसारी कारियों के लिए हम पार्मार्थिक या धार्मिक कारियों को शौर्ट कर देते हैं नहीं बहुत गलत वे काम धार्मिक पार्मार्थिक जो हैं वो मेरे काम हैं जिस दिन हमको ऐसा भान होने लगेगा समझना उस दिन हम हमारी आत्मा समेसारी आत्मा बन जाएगी समेसार पढ़ा आपको पढ़ानी में आपको कितना आनन्द आया मालूम नहीं मैंने पढ़ाया मुझे तो बहुत आनन्द आया समयसार गरंथी ऐसा है सही पूछो इसमें अम्रत भरा है इसमें आनंद भरा है खूब पढ़ो अच्छी तरह याद करो और अपने जीवन में उतारो अन्तिम गाथा 449 में आचारी महराज ने कहा है जो इस समया समयसार को पढ़कर अर्थ तत्त को जानकर अर्थ को अपने जीवन में उतारता है उसको परम सुक्की प्राप्ती होती है अर्थात उसकी आत्मा समयसार बन जाती है समय माने आत्मा समयसार माने स्रेष्ट आत्मा और यही तो हमारी जीवन का लक्ष है हमारी भावना है आप सब सुरोतागर इस समयसार को अपने जीवन में उतारे और अपनी आत्मा को समयसारी बनाए सुक दुक में समता भाव धारन करने वाला बनाए और व्रती बनने की और मुनी या आरिका बनने की सोचें अगर ऐसा करेंगे तो हमारा समेसार पढ़ना सफल होगा हमारी कामना है आप सब के ग्यान और वेरागे की बृद्धी हो बोलिये समेसार गरंथ राज की जै बोलिये आचार कुंद कुंद महराज की बोलिये आचार विद्या सागर जी महराज की जै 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 जिनें जै जै जिनें इस कारिक्रम के पुन्यार जख है वर ये सौरब जएन की दसवी पुन्यस्पृती में पिता एसी जएन माता सनेह जएन भाई गौरव जएन भाभी सोनिया जएन अतिशे आम्या जएन बहन गर्मा जएन जीजाजी नीरज जएन समीर रिजुल जएन